Hello friends, welcome back to our channel. दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि कौन से प्लांट का कितने क्यूबिक मीटर का प्लांट कितने TPH का होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे जो प्लांट्स होते हैं वो मॉडल वाइज तो आते ही हैं क्यूबिक मीटर वाइज, लेकिन उसके साथ ही साथ TPH भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सबसे पहले हम जानेंगे कि TPH का फुल फॉर्म क्या होता है। तो TPH का फुल फॉर्म होता है tons per hour. Tons per hour का मतलब जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे कि एक टन is equals to 1000 kg होता है और उसके अकॉर्डिंग हम जितने क्यूबिक मीटर का प्लांट लेते हैं हर एक प्लांट का अपना मॉडल वाइज उसका TPH भी उसके अगेंस्ट में कंपनी देती है। एक स्टैंडर्ड बेस पे उसका TPH decide किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। Now start करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे 18 क्यूबिक मीटर प्लांट की। जो 18 क्यूबिक मीटर के प्लांट होते हैं उनका जो TPH होता है एज पर ISO standard वो होता है 45 TPH। 18 cubic metre का जो आपका प्लांट रहेगा, सपोज अगर हम बात करें CP18 plant की, तो उसका जो TPH होगा, उसका जो टन पर आवर जो एक घंटे में वो 45 टन कंक्रीट निकाल सकता है। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे 21 क्यूबिक मीटर प्लांट की, जो कि 21 क्यूबिक मीटर प्लांट कई कंपनी के अपने अपने अलग प्लांट आते हैं। तो 21 क्यूबिक मीटर के प्लांट की अगर हम बात करें, सपोज that हम अगर बात करें CP21 की, तो वो जो एक घंटे का TPH होगा उसका जो टन पर आवर जो होगा एक घंटे में वो 52 टन पर आवर की स्पीड से चलता है। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे 30 क्यूबिक मीटर प्लांट की। जैसे कि हम मान लेते हैं CP30 की बात करें अगर, तो CP30 जो होता है वो 75 TPH 1 hour की स्पीड से चलता है। एक घंटे में ये 75 टन पर आवर की स्पीड से आपको कंक्रीट दे सकता है। दोस्तों हम ऐसे तो कैलकुलेशन कर लेते हैं, एक क्यूबिक मीटर दे दिया, लेकिन अगर किसी ने आपके इंटरव्यू में ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए कि आपने कितने TPH के प्लांट पे काम किया है, तो शायद आपको हो सकता है इसका पता भी ना हो। इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट से एंड तक पूरा देखिए, आपको बहुत सारी चीजें इस वीडियो में समझ में आने वाली हैं। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे 60 क्यूबिक मीटर प्लांट की, जो कि 150 TPH का प्लांट होता है। जो हमने TPH निकाल के दिए हैं ये सभी ISO standard हैं। तो जो 60 क्यूबिक मीटर का प्लांट होता है वो 150 TPH का होता है और ये एक घंटे में 150 TPH चल सकता है। मतलब एक घंटे में ये आपको 150 टन पर आवर की स्पीड से चल करके 150 टन आपको कंक्रीट दे सकता है। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे 100 क्यूबिक मीटर के प्लांट की। जो 100 क्यूबिक मीटर का प्लांट होता है, ये जो कैपेसिटी है वो जो 100 क्यूबिक मीटर की मैं बात कर रहा हूँ, वो एक घंटे में जो प्लांट 100 क्यूबिक मीटर दे सकता है उसका TPH कितना होगा इस वीडियो में ये बताने की कोशिश की जा रही है। तो जो 100 क्यूबिक मीटर का प्लांट होगा वो 250 TPH का होता है। 250 TPH का मतलब ये है, अगर 100 क्यूबिक मीटर का प्लांट आपके साइड पे लगा हुआ है तो वो 250 टन पर आवर की स्पीड से चलेगा और आपको एक घंटे में 250 ton per hour concrete provide करेगा। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे 110 क्यूबिक मीटर के प्लांट की, जो कि हमारा M2.5 होता है। तो जो M2.5 plant होता है वो एक घंटे में 275 TPH concrete निकालता है। मतलब आपका 2.5 प्लांट जो होता है वो एक घंटे में 275 टन पर आवर की स्पीड से चलता है और जो उसकी कंक्रीट प्रोडक्शन की जो लेवल होता है बहुत ही ज़्यादा हाई होता है। एक घंटे में आपको 275 टन कंक्रीट दे सकता है। नेक्स्ट प्लांट की हम बात करेंगे जो कि 120 क्यूबिक मीटर का प्लांट, आपको 120 क्यूबिक मीटर का अगर आपका प्लांट है तो वो एक घंटे में 300 टन पर आवर की स्पीड से आपको कंक्रीट दे सकता है, जो कि हाई एफिशिएंसी के साथ बहुत ही अच्छा कंक्रीट बना करके आपको जल्द से जल्द आपके प्रोडक्शन को कंप्लीट करने में हेल्प करवा सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे 150 क्यूबिक मीटर का जो प्लांट होता है वो आपको एक घंटे में 375 TPH की स्पीड से चलता है और आपको एक घंटे में 375 टन कंक्रीट प्रोड्यूस करके दे सकता है। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में सारे प्लांट के model wise, cubic metre wise आपको TPH की जानकारी हमने प्रोवाइड की है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें। Thanks a lot for watching this video.